आज का हमारा chapter the summer of the beautiful white horse, ये विलियम सैरोयन के द्वारा लिखा गया है और इसमें दो बच्चों की कहानी है। नौ वर्षीय आराम को पता चलता है कि उसके बड़े चचेरे भाई मुराद ने पास के किसान से एक सफ़ेद घोड़ा चुराया है, यानी कि एक घोड़े की चोरी उसने की है। आराम घोड़े की सवारी करने की कोशिश करता है, लेकिन घोड़ा उसे बार-बार नीचे गिरा देता है। अंत में दोनों लड़के घोड़े को उसके असली मालिक को लौटाते हैं। एक दिन मोअर्ड सफ़ेद घोड़े पर आराम के घर तक जाता है। सबसे पहले आराम को यह विश्वास नहीं हुआ कि उसके चचेरे भाई ने घोड़ा चुरा लिया है, क्योंकि उनका परिवार अपनी ईमानदारी के लिए जाना जाता है। सभी आसपास के व्यक्ति उनके परिवार को इस नाम से जानते हैं कि घोड़ा चुराने जैसी घटना तो उनके परिवार में हो ही नहीं सकती है। मुराद ने असूर की बस्ती से महज दस मील की दूरी पर रहने वाले असीरियाई किसान जॉन बायरो से घोड़ा चुराया था। बायरो को चोरी का लड़कों पर शक है। आराम घोड़े को छः महीने तक रखने के लिए मुराद को आश्वस्त कर देता है, उसे आश्वासन दे देता है ताकि आराम सवारी करना सीख सके। हालांकि घोड़े ने आराम को बार-बार फेंक दिया था और वे अंत में घोड़े को वापस करते हैं। यह छोटी सी एक कहानी है, लघु कथा है, जो दो इसमें मुख्य पात्र हैं। इसमें नौ वर्षीय आराम गारोग्लानियन और उसके तेरह वर्षीय चचेरे भाई मुराद के परिचय के साथ यह कहानी शुरू होती है। एक बार मुराद सुबह जल्दी अपने चचेरे भाई आराम को जगाता है। जब आराम खिड़की से बाहर देखता है तो वह मुराद के साथ एक सुंदर सफ़ेद घोड़ा भी देखता है। मुराद एक सवारी के लिए उसे आमंत्रित करता है, लेकिन आराम को संदेह है। आखिरकार इस तरह के राजसी घोड़े को सवारी करने के लिए गारोग्लान परिवार का कोई भी सदस्य इतना अमीर नहीं है कि वह घोड़ा खरीद सके। अपने हिस्से के लिए आराम मानता है कि मुराद ने घोड़ा चुरा लिया होगा। हालांकि वह इस बात पर विश्वास नहीं कर पाता है। खुद को अब और मदद करने में असमर्थ आराम अंततः मुराद के साथ हो जाता है और तर्क देता है कि जितना वह चोरी के विचार से घृणा करता है, मुराद हमेशा एक गैर वैज्ञानिक रहा है।
जब तक कि मुराद घोड़े से आराम को आदेश नहीं देता, तब तक दोनों एक बढ़िया वाली आराम की सवारी का आनंद लेते हैं। जाहिर है मुराद कुछ समय के लिए अकेली सवारी करना चाहता था। वह चाहता था कि खुद ही सवारी करे, किसी और को साथ में लेकर के ना जाए। लेकिन आराम उससे हमेशा अपने हिस्से की मांग करता रहता है और इसलिए मुराद ने अपनी एक तरफा सवारी पूरी करने के बाद आराम को घोड़ा सौंप दिया। दुर्भाग्य से आराम के लिए घोड़ा एक पड़ोसी के दाख की बारी में चला जाता है, जहां पर वह लताओं पर छलांग लगाना शुरू कर देता है। आराम को जल्दी ही घोड़े से उतारा जाता है। मुराद दौड़ता हुआ आता है और दोनों लड़के घोड़े की तलाश करते हैं और आखिरकार वे घोड़े को ढूंढ पाते हैं और उसे एक खलिहान में छुपा देते हैं। खेत खलिहान होते हैं जहाँ पर काट करके फसल को रखा जाता है, वहाँ पर उस घोड़े को छुपा देते हैं। इस यहाँ पर आराम फिर से घोड़े की उत्पत्ति के बारे में मुराद से पूछता है कि घोड़ा कहाँ से आया, लेकिन बाद में सच्चाई को खुले तौर पर स्वीकार करने से इनकार कर देता है। कुछ दिन बाद जॉन बायरो के नाम से एक किसान आराम के घर जाता है। बायरो का दावा है कि उसका घोड़ा एक महीने पहले चोरी हो गया है और अब भी वह लापता है। यह सुनकर आराम मुराद से मिला और उसे यह बताया। वह चाहता है कि मुराद वादा करे कि जब वह सवारी करना नहीं सीख सकता तब तक घोड़ा वापस नहीं जाएगा। इस बीच मुराद ने शिकायत की कि आराम को घोड़े की सवारी करने में एक साल लगेगा। लड़के तर्क देते हैं, लेकिन अंत में छः महीने में घोड़े को वापस लौटाने का दोनों सोचते हैं और कोशिश भी करते हैं। दो सप्ताह तक दोनों अपनी अपनी सवारी के साथ खुशी खुशी चलते रहे। एक दिन हालांकि सुनसान दाख की बारी के रास्ते पर वे जान बायरो से मिलते हैं। घोड़ा उनके साथ होता है। बायरो का कहना है कि घोड़ा उसे खोए हुए की तरह दिखता है। हालांकि वह लड़कों से कहता है कि चूंकि गोरोग्लेनियंस अपनी ईमानदारी के लिए जाने जाते हैं, इसलिए वह अपनी आंखों की बजाय अपने दिल पर भरोसा करने का फैसला करेंगे। बायरो की दया से प्रेरित होकर दोनों लड़के अगली सुबह बायरो के खलिहान में घोड़े को लौटा देते हैं। उस दोपहर बायरो घोड़े को आराम के घर लेकर के जाता है और कहता है कि घोड़ा अधिक मजबूत और बेहतर स्वभाव वाला है।
हालाँकि आराम के घर में कोई भी इसके गायब होने के तथ्यों की पुष्टि नहीं करेगा, यानी कि कोई भी आराम के घर में यह बताने वाला नहीं है कि घोड़ा गायब कैसे हुआ। इस प्रकार से दोनों लड़के जा कर के उसकी ईमानदारी से प्रभावित होते हैं, बायरो की ईमानदारी से प्रभावित होते हैं और उसके खलिहान में उस घोड़े को लौटा करके वापस आ जाते हैं। यदि इस कहानी में आपको कोई भी डाउट्स हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कोई भी आपका प्रश्न हो वह आप कमेंट सेक्शन में पूछ करके उसके डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं।